जैसा कि आप जानते हैं कि loudspeaker का मामला सुर्खियों में चल रहा है, जहां एक तरफ loudspeaker पर hanuman chalisa बजाया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ मस्जिदों पर loudspeaker पर अजान काफ़ी विवादों से घिरा हुआ है। अगर हम अपने भारत देश की बात करें, जो कि यूनिटी इन डाइवर्सिटी के नाम से जाना जाता है, जहां पर पूर्व काल से ये देखा गया है कि हर रिलीजन में अपने अपने ढंग से वर्शिप की जाती है, जिसकी पूर्व काल से हिंदुस्तान में रिस्पेक्ट की गई है। ऐसे में जहां हर हिंदुस्तानी को साथ लेकर और जाति धर्म से ऊपर उठकर चलने की बात होती है, वहीं पर काफ़ी टाइम से चल रहे loudspeaker के मामलों में एक मामला और जुड़ गया है। और खबरों के हवाले से ये पता चला है कि allahabad high court ने loudspeaker पर फैसला सुनाते हुए कहा है कि loudspeaker का इस्तेमाल fundamental rights नहीं है। बदायूं के बिसौली गांव के एक masjid पर loudspeaker लगाकर अजान करने की एप्लीकेशन एसडीएम को दी गई थी। बदायूं के एसडीएम ने loudspeaker लगाने की अनुमति देने से इनकार कर दिया था। एसडीएम के इसी आदेश को इरफान नाम के व्यक्ति ने हाईकोर्ट में petition दाखिल करके चुनौती दी थी। इरफान द्वारा दी गई petition में हाईकोर्ट से कहा गया था कि fundamental rights के तहत loudspeaker लगाने की इजाज़त मिलनी चाहिए। जस्टिस विवेक कुमार बिरला और विकास बुधवार ने इरफान द्वारा दाखिल petition को खारिज करते हुए कहा कि अजान के लिए loudspeaker का इस्तेमाल fundamental rights में नहीं आता। इससे ये भी पता चलता है कि loudspeaker at any religious place is not our fundamental right. तो ये थी प्रिया कुमारी की रिपोर्ट the true hunt channel के लिए।